एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में। इस वीडियो के अंदर अपन यहाँ पर बात करेंगे जो E C S T ten Cyprus का आज के दिन का यहाँ पर पहला मैच होगा जो खेला जाएगा Nicosia Tigers versus Sri Lankan Lions के बीच में। तो इस मैच की मैं आपको पूरी की पूरी जानकारी इस वीडियो में डिटेल में दूंगा, बस आपको करना कुछ नहीं है, वीडियो जो है ना आपको लास्ट तक वॉच करना है। सबसे पहले भाइयों, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए और अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो सबसे पहले आपको टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना है। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है, एक तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा आप कमेंट सेक्शन में जाएंगे ना तो वहाँ पर जो पहला कमेंट आपको मिलेगा टॉप पर पिन किया हुआ, उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप बहुत आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। मुकाबला स्टार्ट हो जाएगा बारह बज के पंद्रह मिनट पर, सेम ग्राउंड पर मैच है, आर्टिफिशियल विकेट है, 80 से 110 के बीच में यहाँ पर स्कोर बनता है। 16 मैचेस हो चुके हैं, 5 जीते बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने, 11 में चेज हुआ है। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर ना चेज करने वाली टीम को एडवांटेज रहता है। अब देखो निकोजिया टाइगर्स की टीम की बात करूँ, लास्ट के 6 में से 4 मैच हारे और मात्र 2 मुकाबले इनकी टीम जीती है। ओपन करेंगे रोमन मजुमदार और वकस अख्तर। रोमन मजुमदार की अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो लास्ट के 6 मैच में 3 ओवर डाल के 2 तो विकेट है और बल्ले से यहाँ पर 33 not out, 10, 57, 31, 0, 14 है। अब क्या है ना, मतलब इसको बॉलिंग नहीं दे रहे लोग, बैटिंग तो ये अच्छी कर रहा है तो इंपॉर्टेंट तो रहेगा ही सही। वकस अख्तर है, इसने हर मैच में 2 ओवर डाले प्लस ओपन भी किया है। लास्ट के 6 मैच में इसके नाम यहाँ पर अगर आप देखोगे तो टोटल 6 विकेट्स हैं और बल्ले से यहाँ पर 38, 23, 1, 31, 33, 43 हैं। तोमल अमीनुल है, ये भी बैटिंग के साथ साथ 2-2 ओवर लगभग हर मैच में डाल रहा है। लास्ट के 6 मैच में इसके नाम 8 विकेट्स हैं और बल्ले से यहाँ पर 26 not out, 4 not out, 6 not out, 0, 22, 2 हैं। आसिफ महमूद है, इनकी बात करूँ तो 2 मैच में यहाँ पर 4 ओवर डाल के 3 विकेट है और बल्ले से यहाँ पर 28 और 40 है। बहुत अच्छी फॉर्म में है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से इंपॉर्टेंट रहेगा। उमर फरूक 4 मैच में 7 ओवर डाल के 2 तो विकेट है और बल्ले से आप देखो 10, 30, 1 not out, 7 not out है। तो मतलब बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों चीज़ों से कंट्रीब्यूशन आ रहा है इसका। अर्जुन शाही, इसने भी सिर्फ पहले मैच में बॉलिंग नहीं करवाई, उसके अलावा हर मैच में 2-2 ओवर डाले हैं। 4 मैच जो इसने खेले ना उसमें 6 ओवर डाल के 3 विकेट है और बल्ले से भी 0 not out, 13 not out, 1 not out है। सखावत हुसैन है, नो बैटिंग 1, 0 नो बैटिंग, कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं, बैटिंग काफ़ी नीचे करता है। जाहिद हसन, इसका सिंपल है, ये तब आपके लिए टीम का सीधा सीधा पिक बन जाता है जब ये विकेट कीपिंग नहीं करता है, क्योंकि जब ये विकेट कीपिंग नहीं करता है ना फिर ये 2 ओवर की बॉलिंग करवाता है। लेकिन अभी ये लास्ट के 2 मैच से विकेट कीपिंग कर रहा है तो आप देखो ना बैटिंग ना बॉलिंग, और उससे पहले के 2 मैच में इसने नहीं की थी विकेट कीपिंग, तो आप देखो 26 0 विकेट और 16 1 विकेट। तो ये देख लेना जब मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे बैटिंग ऑर्डर शेयर करूं कि जाहिद हसन विकेट कीपिंग कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर विकेट कीपिंग कर रहा है तो छोड़ दो, और अगर विकेट कीपिंग नहीं कर रहा है तो फिर आप इसको रख सकते हो बिल्कुल। विकास श्रेष्ठा कुछ खास रोल नहीं है इसका भी, सोहेल अदनान, मासूम अहमद, इनका कुछ खास रोल है नहीं। तो इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है वो है रोमन मजुमदार, वकस अख्तर, तोमल अमीनुल, आसिफ महमूद, उमर फरूक और अर्जुन शाही।
बाकी बेंच पर जो भी प्लेयर्स हैं इनमें से कोई भी अगर खेलता है तो उसके स्टैट्स मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा। स्टार्टिंग ओवर डालेंगे उमर फारूक, आसिफ महमूद, वकास अख्तर। डेथ में आएंगे अर्जुन शाही, वकास अख्तर, तोमल अमीरुल। सामने जो टीम है श्रीलंकन लायंस की टीम लास्ट के छः में से कोई भी मुकाबला यहाँ पर नहीं हारी है। इनकी तरफ से ओपन करते हैं चमल सदून और अखिल कलुगुला। चमल सदून के सिर्फ लास्ट के मैच में ओवर कटे हैं, वो भी क्यों कटे मैं आपको समझाता हूँ, क्योंकि इनकी टीम ने बना दिया था एक सौ अस्सी पिचासी का रिकॉर्ड वाला टोटल। फिर इन्होंने क्या किया, अपने जो जिन बॉलरों को इन्होंने अब तक मौका नहीं दिया ना उनसे बॉलिंग करवाई, इसलिए इसके ओवर कटे, वरना इसके ओवर अब तक कटे नहीं थे। लास्ट के छः मैच में आप देखो इसके नाम टोटल चार विकेट है, बल्ले से सैंतालीस, छप्पन, जीरो, तैंतीस, आठ, चार है, बहुत अच्छा प्लेयर है। अखिल कलुगला सिर्फ विकेट कीपिंग कर रहा है, बॉलिंग तो इसने एक सॉरी सिर्फ बैटिंग कर रहा है, बॉलिंग तो इसने मात्र एक मैच में करवाई थी। आप इसके नाम देखो ग्यारह run, इक्कीस रन, जीरो रन, इकहत्तर रन, चौवन रन, चौबीस रन है। श्रीनाथ रजीत है, बहुत तगड़ा ऑलराउंडर है, पहले में नौ दो विकेट, दूसरे में उनतालीस दो विकेट है, दस टी टेन में एक सौ पैंसठ बारह विकेट है। रोशन श्रीवर्धना ये भी बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों चीज़ें करेगा। लास्ट के जो छः मैचेस हैं वहाँ पर अगर आप देखोगे तो इसके नाम टोटल ना पाँच विकेट है और बल्ले से तैंतीस not out, आठ, बत्तीस, एक, छः not out, पिचासी not out है। नलिन पथिराना विकेट कीपिंग सेक्शन से अभी के लिए ये अच्छा ऑप्शन है। जाहिद हसन कब वो अच्छा ऑप्शन रहेगा, जब वो विकेट कीपिंग नहीं करता है। चौदह, पंद्रह, चौबीस not out, दस not out, no batting एक है। कविंडू मधुरंगा बैटिंग अच्छी कर लेता है, लेकिन बैटिंग कहाँ पे कर रहा है ये भी तो देखो आप, नंबर छः पे आ रहा है। जीरो, अठारह not out, उनचास not out, ग्यारह नो बैटिंग, तेरह not out है। ग्रैंड लीग के अंदर रोटेट कर सकते हो। कमल रेस पावर प्ले में बॉलिंग करवाता है, पांच मैच में नौ ओवर डाल के दो विकेट है। रविडू अशंका है, यहाँ पर पांच मैच में देख सकते हो आप छः ओवर डाल के तीन विकेट है। दमित प्रियंता एक ओवर डाल के विकेट लेस। त्रिपुरता श्री श्री रेड्डी को सिर्फ लास्ट मैच में दो ओवर मिले, उससे पहले के चार मैच में आप देखो एक ओवर मिला इसको लास्ट। और समीर मधुशन दो मैच में दो विकेट है। तो ये दोनों जो प्लेयर है ग्रैंड लीग्स के अंदर काम आने वाले प्लेयर है मेरे हिसाब से। अभी के लिए देखो मैं स्मॉल लीग के हिसाब से लूँ तो चमल सदुन को लूँगा, अकिला कलुगुला, श्रीनाथ रजीत, रोशन श्रीवर्धना और नलिन पथिराना को पिक करूंगा। हाँ, अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है तो आप फिर भी सोच सकते हो कि मैं रविडू या फिर टी सैंडी रेड्डी में से किसी एक को ट्राई कर लूँ। बाकी बेंच पर जो भी प्लेयर्स हैं कोई भी खेले, स्टैट्स में आपको दे दूंगा। स्टार्टिंग ओवर डालेंगे K Rez, S Rajit, R Sriwardhana, death में आएंगे एस मधुसन, डी प्रियंता और आर श्रीवर्धना। ऐसा एनालिसिस वाला पार्ट हो चुका है कंप्लीट। चलेंगे डेमो टीम की तरफ, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिए। अभी चलते हैं डेमो टीम की तरफ। इससे नेक्स्ट वाली स्लाइड में भैया आपको डेमो टीम तो मिल जाएगा, लेकिन उससे पहले ना टेलीग्राम चैनल से जुड़ना जरूरी है। जैसे कि जाहिद हसन विकेट कीपिंग करेगा नहीं करेगा, ये सब चीज़ें आपको मैं लास्ट मोमेंट पे ही बता पाऊंगा ना जब बैटिंग ऑर्डर आएगा, तो इसीलिए टेलीग्राम चैनल से जुड़ना जरूरी है। अगर आप डिस्क्रिप्शन से टेलीग्राम चैनल पर जुड़ना चाहते हो, वीडियो के टाइटल में जाना, मोर पर क्लिक करना, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पहुंच जाओगे, वहां पर आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। या फिर अगर आप कमेंट सेक्शन में जैसे ही जाएंगे ना तो वहां पर जो पहला कमेंट आपको मिलेगा टॉप पर पिन किया हुआ, उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप बहुत आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अभी देख लेते हैं डेमो टीम। डेमो टीम में मैंने फिलहाल के लिए विकेट कीपिंग सेक्शन से रखा है एन पथीराना, ए कलुगला, ए शाही। और बात करूँ यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन की तो चमल सदुन, वकस अख्तर, टी अमीनुल, एस रजीत, आर मजुमदार और आर श्रीवर्धना को रखा है। और बॉलिंग सेक्शन से मैंने उमर फारूक और आसिफ महमूद को रखा है। कैप्टन मेरे वकास अख्तर, वॉइस कैप्टन मेरे यहाँ पर चमल सदून है। लेकिन ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम मिलेगी टेलीग्राम पे, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में टॉप पर पिन किया हुआ आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।